ये पीडिये नहीं, ये प्रोडक्शन हाउस है तंगाईयों और अपराधियों का, तर्क देश का कोई ऐसा अपराधी नहीं, कोई ऐसा माफिया नहीं, जो समाजवादी पार्टी का सागिर्धन हो, ये आज की समाजवादी पार्टी तो माफिया और अपराधियों का भर रह गया है तो देश के अंदर एक नारा निकल पड़ा है देख सपाई बिटिया घबराई कि देख सपाई बिटिया घबराई यह पीडिये नहीं कि यह प्रोडक्शन हाउस है दंगाईयों और अप्राधियों का इन लोगों ने याद करिए उत्तर प्रदेश का कोई ऐसा प्राधि नहीं कोई ऐसा माफिया नहीं जो समाजवादी पार्टी का सागिर्धन हो याद करिए प्रयाग राजकाति कहमत राओ गाजीपुर का मुक्तारंसारी राहो अंबेट कर नगर का खान उबारग राहो इस सभी के सभी समाजवादी पार्टी के प्रोडक्शन हाउस की ही उपस थी बिजनेस पार्टनर थे लोग एक साथ अपराद के लिए बिजनेस करते थे इस समाजवादी पार्टी वह समाजवादी पार्टी नहीं जिसके नाम पे भ्रम में डालते हैं बैन और भाईयों समाजवादी आंदोलन देश के आजादी के बाद देश के अंदर प्रारम हुआ था मुल्यों के लिए आदर्सों के लिए जैप्रकास नारैंड डाक्टर राम मनोहर लोहिया आचार नरेंद्र देव चंद्र सेखर जी जनेस्वर मिस्रा जी मोहन सिंग्जी जैसे सो नाम धन्या सोसिलिस्ट और समाजवादी सांदोलन के साथ जुड़े थे जिन्हों ने लोग कंत्र के लिए काम किया राजनीती की सुचता के लिए आज जी मन लड़ते रहे ये आज की समाजवादी पार्टी तो माफिया और अप्रावियों का जमावणा भर रह गया है और इसे लिए तो प्रदेश के अंदर एक नारा निकल पड़ा है देख सपाई बिटिया घबराई यही तो अयोध्या में हुआ यही कन्नोज में हुआ यही लखनों में हुआ यही हर दोई में इन लोगों ने किया अब आप बताओ क्या इसमें कारवाई नहीं करनी चाहिए थी क्या आप मुझे बताओ इनको बुरा लगता है कहते हैं साथ करवाई क्यों करती है हमने कभी इन अपराधियों को और इन माफियों के खलाब करवाई नहीं करेंगे तो क्या करेंगे